Friends, welcome back to our YouTube channel. मैं PoojaDhillon. GJU यूनिवर्सिटी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हम आप लोगों को बता रहे थे बीएड फर्स्ट ईयर के, तो उसी सीरीज़ को आगे लेके जाते हैं। पेपर थर्ड के बारे में बात करेंगे आज, लर्निंग एंड टीचिंग, जिसे हिंदी में कहते हैं अधिगम तथा शिक्षण। आप लोगों का जो पेपर है वो 70 मार्क्स का है, 30 मार्क्स का आपका असेसमेंट आने वाला है। आप लोगों के पास 9 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से पहला क्वेश्चन आप लोगों का कंपलसरी होगा। देन आपके पास जो 8 क्वेश्चन बचते हैं, उन 8 क्वेश्चनों में से कोई भी यूनिट में से 2 क्वेश्चन करते हुए आपको बाकी 3 यूनिट में से 2 यूनिट में से एक एक करना होगा और एक यूनिट आप स्किप कर सकते हो। चाहो तो आप जो क्वेश्चन पेपर पे लिखा है बिल्कुल सेम वैसा कर सकते हो, अदरवाइज आपको यहाँ पर 75% सिलेबस करना है, 25% की आपको छूट दी गई है। चलिए हम पहले Topics देखेंगे कौन से आपके Topics इंपॉर्टेंट हैं, और फिर हम आपके क्वेश्चंस पे जाएंगे कि कौन सा क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं ज़्यादा नहीं, आपको हर एक यूनिट से तीन-तीन क्वेश्चन बताऊंगी, वो 3 क्वेश्चन आप लोगों के लिए इनफ होगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को एंड प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो फर्स्ट यूनिट की बात करते हैं। फर्स्ट यूनिट में जैसा आपको दिख रहा है यहाँ पर कि 4 टॉपिक आपको दिए गए हैं। 4 टॉपिक में पूरी ही यूनिट कंप्लीट हो जाती है, बट इसमें से मेन जो आप पढ़ेंगे वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, सिर्फ मेन। तो मेन जो आपका रहता है वो है टीचिंग का कॉन्सेप्ट होता है आपका, ठीक है। उसके बाद फेसेस होते हैं आपके, आपको इम्पोर्टेंस पता है टीचिंग की, बस आपको इसके अंदर कॉन्सेप्ट, नेचर और फेस याद करने हैं कि फेसेस क्या होते हैं आपके टीचिंग के। देन आपको जो याद करना है वो है लेवल ऑफ टीचिंग, आपको याद करना है, दैट्स इट। इसके अलावा आपको इस यूनिट के अंदर और कुछ भी याद नहीं करना है। तो दो चीज़ आप लोगों को याद करनी है, पहली है टीचिंग के concept, nature and phases of teaches teaching, and दूसरा है आपका लेवल्स ऑफ टीचिंग। आपको एक क्वेश्चन ये ऊपर वाले में से देखने को मिलेगा, यहाँ से इस वाले में से, और एक क्वेश्चन आपको इसमें से मिलेगा, क्योंकि लेवल ऑफ टीचिंग बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बट एक क्वेश्चन 101% आपको देखने को मिलेगा। बात करें सेकेंड यूनिट की, तो सेकेंड यूनिट को दो भागों में डिवाइड किया गया है, पहला ये है, सेकेंड ये है। एक क्वेश्चन आपका इन चारों में से आता है, एक क्वेश्चन आपका यहाँ नीचे से आता है। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं हम, जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है उसकी बात करें तो उसके अंदर आपका जो मेन क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है आपका इसके अंदर ग्लेशियर का मॉडल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बर्नर का मॉडल आपसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो मेन अगर बात करें तो आप ये दो ही पढ़ें, ज़्यादा आप डीपली इसके अंदर जाएं नहीं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि यूँ पूछ लिया जाता है मॉडल बताएं और कोई भी एक एक्सप्लेन करने के लिए बोला जाता है मर्जी से अपनी।
ये नाम नहीं दिए होते, बट जो मेन आता है वो बर्नर आता है आपका, दूसरा आपका ग्लेशियर आता है। आप चाहें तो चारों पढ़ सकते हैं, बहुत ही ईजी है। आप चाहो तो ये पूरी एक एक टॉपिक पढ़ सकते हो पूरा मॉडल मोड्स ऑफ टीचिंग, चाहो तो आप ये नीचे वाला पूरा पढ़ सकते हो, आपका एक क्वेश्चन बहुत ईजीली हो जाएगा। बात करें हम सेकंड वाले में से, मतलब अगर हम दोनों क्वेश्चन इसी में से करना चाहें तो इनके अंदर डिमॉन्स्ट्रेशन आपसे यानी प्रतियोगिता आपसे पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा बार पूछी जाती है। दूसरा इसके अंदर प्रतियोगिता के साथ साथ जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो है आपका यहाँ पर टीम टीचिंग, सॉरी ये आपका एक नीचे रह गया, ये टीम टीचिंग, ये एक तो डिमॉन्स्ट्रेशन और टीम टीचिंग ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ आप जो पढ़ेंगे वो लेक्चर पढ़ेंगे, यानी लास्ट के तीनों आपको अच्छे से करने हैं, that's it. इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है इस पूरी यूनिट के अंदर। अब चलते हैं हम हमारी थर्ड यूनिट की तरफ। तो थर्ड यूनिट में आपको मेनली क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो ये चार आपके टॉपिक हैं यहाँ पर, आपको जो फोर्टीन मार्क्स में क्वेश्चन करने हैं वो करने हैं लर्निंग का concept, important and type of factors, ठीक है। ये आपका जो है ये ई लर्निंग के साथ भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, मीन्स आपसे ई लर्निंग पूछ लेगा, फैक्टर कौन कौन से फैक्टर लर्निंग को अफेक्ट करते हैं, ई लर्निंग के साथ ही पूछ लेगा आपसे। देन आपसे जो पूछा जाता है वो है फ्रेंडलर्स का जो इंटरनेशनल इंटरेक्शन एनालिसिस है, ये पूछा जाता है। उसके बाद आपसे आईसीटी बहुत बार पूछ लिया जाता है। तो आपको इसमें से तीन टॉपिक करने हैं। तीन टॉपिक कौन कौन से हैं, पहला लर्निंग वाला, दूसरा ई लर्निंग आपको पता होना चाहिए, आपका जो फ्रेंडलर है ये आपको पता होना चाहिए। तो आपको तीन यही करने हैं, आप आईसीटी छोड़ सकते हैं, इसके अंदर से एक क्वेश्चन आपका हो जाएगा। बात करें हम इसमें चार नंबर के क्वेश्चन बनने की, तो चार नंबर का जो क्वेश्चन आपका बनता है वो एक तो ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है, यानी कंस्ट्रक्टिविज्म, ये आपका चार नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा आपका लर्निंग स्टाइल, ये आपका चार नंबर का क्वेश्चन बनता है, मतलब इन दोनों में से एक चार नंबर में आपको देखने को मिलेगा। अब बात करें हम फोर्थ यूनिट की, तो फोर्थ यूनिट बहुत ही इंटरेस्टिंग यूनिट है, जिसमें से हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन यानी आपका सी सी ई मिलेगा देखने को। C C is main topic है फर्स्ट ईयर का, ठीक है। सेकेंड ईयर में भी ये आपसे बहुत ज़्यादा पूछा जाएगा, तो अभी से इसको याद कर लो। टाइप ऑफ इवेल्युएशन आपसे पूछा जाता है, जिसके अंदर फॉर्मेटिव, सबमेटिव, ग्रेडिंग सिस्टम आपसे पूछा जाता है। ये तीन आपको करने हैं इसके अंदर, ठीक है। और आपको इवेल्युएशन करना है बहुत ही अच्छे से। फिर आपको जो करना है कि इवेल्युएशन एक्चुअली होता क्या है, ठीक है, इवेल्युएशन में क्या कॉन्सेप्ट आते हैं इवेल्युएशन के, और ये सब आपको पढ़ना है। तो यहाँ पर आपको कॉन्सेप्ट और नीड पढ़नी है इवेल्युएशन की, तो ये आपको पढ़ना है, इतना ही पढ़ना है। अब बात करते हैं क्वेश्चंस की। मैं आप लोगों को क्वेश्चन दिखा देती हूँ आप लोगों के।
You ready for your questions? तो ये रहे आप लोगों के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट यूनिट में जो क्वेश्चन है आपके आएंगे वो हैं शिक्षण से आप क्या समझते हैं, यानी व्हाट इज़ टीचिंग, और इसके डिफरेंट फेसेस ऑफ टीचिंग आपको बताना है। फिर आपको लेवल ऑफ टीचिंग बताना है। लेवल ऑफ टीचिंग में आपसे कोई भी पूछ लिया जाएगा। लेवल ऑफ टीचिंग में जो भी आपको यहाँ पर तीन दिए गए हैं, प्री एक्टिव, इंटरैक्टिव या पोस्ट एक्टिव, या तीनों ही आप लोगों को बताने होते हैं। नेक्स्ट आपका जो है इसके अंदर वो है what do you mean by teaching, क्या आप समझते हैं, कॉन्सेप्ट क्या है उसका, इंपॉर्टेंट क्या है। तो पहली बात तो पहला क्वेश्चन और third question almost same same ही है, बस वहाँ फेस पूछ लिया गया है, यहाँ टीम मतलब कॉन्सेप्ट पूछ ला पूछा गया है और इम्पोर्टेंस पूछी गई है। बात करें सेकंड यूनिट के अंदर, तो सेकंड यूनिट में आपको मैंने बोला बुर्नर का जो यहाँ पर कॉन्सेप्ट है यानी मॉडल है वो आपसे पूछा जाएगा। उसके साथ साथ ग्लेशियर आपसे पूछा जाता है फर्स्ट वाले टॉपिक के अंदर। और सेकेंड टॉपिक की हम बात करें तो सेकंड टॉपिक में से आपसे team teaching, demonstration, lecture method आप लोगों से पूछा जाता है। तो इतना ही इसके अंदर आपको याद करना है। बात करें हम थर्ड यूनिट की, तो थर्ड यूनिट के अंदर आपका है व्हाट इज़ इंटरेक्शन एनालिसिस, ठीक है। उसके बाद explain the process of Flanders interaction analysis system with the help of an example. किसी एक उदाहरण के साथ आपको फ्लैंडर के जो अंतःक्रिया का सिद्धांत है उसको बताना है, ठीक है। फिर आपका आता है ई अधिगम यानी ई लर्निंग। ई अधिगम के आपको यहाँ पर कारक बताने हैं विस्तार पूर्वक, मतलब फैक्टर्स कौन कौन से हैं उसे अफेक्ट करने वाले, वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड इसके अंदर हम बात करें तो यहाँ है इन, ये है आपका कि सूचना एवं संप्रेषण यानी आपका आईसीटी की बात हो रही है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है आईसीटी के उस पर इसको बताना है आपको। फिर बात करें हम फोर्थ यूनिट की, तो फोर्थ यूनिट में जैसे मैंने बोला आपको कि इवेल्युएशन आपको पता होना चाहिए, क्यों इवेल्युएशन किया जाता है, क्या इसका एम है, क्या कॉन्सेप्ट है, क्या प्रोसेस है, क्या नीड है, सब कुछ आपको पता होना चाहिए इसमें। सेकंड मैंने आपको बोला था इसमें टाइप ऑफ इवेल्युएशन प्रकार क्या है, ग्रेडिंग सिस्टम पूछा जाता है, निर्माणात्मक, संकलनात्मक, ये आपसे यानी फॉर्मेटिव सबमेटिव इवेल्युएशन पूछा जाता है आपसे। सारे नहीं पूछे जाएंगे, या तो ग्रेडिंग सिस्टम पूछा जाएगा या फॉर्मेटिव सबमेटिव इवेल्युएशन पूछा जाएगा, दोनों में से कोई एक पूछा जाएगा आपसे। फिर आपका जो है कॉग्निटिव कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन यानी निरंतर व्यापक मूल्यांकन का क्या अर्थ है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसको तो बिल्कुल ही स्किप नहीं करना है। सो, इतना ही टॉपिक था आपका। आप लोगों को अगर कोई हेल्प चाहिए, आप मतलब मेरे पास थर्ड पेपर के नोट्स हैं, अवेलेबल हैं, बट पूरी तरीके से नहीं है, काफ़ी हद तक हैं, तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकती हूँ इस बुक के नोट्स फर्स्ट ईयर के, सेकेंड ईयर के सभी हैं मेरे पास, फर्स्ट ईयर के नहीं हैं, अभी बने नहीं हैं। So all the very best, do like, share and subscribe my channel. Have a great day, take care, all the very best.